हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपके जीके मॉडल जीके की बुक में जीके पोर्शन में चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Chapter number eleven, religious festivals. Okay, religious festivals क्या होते हैं? जो हम अपने त्यौहार बनाते हैं ना, धार्मिक त्यौहार जो हमारे होते हैं, जैसे ईद, दशहरा, होली, इनको हम रिलीजियस फेस्टिवल्स बोलते हैं। हमारे वर्ल्ड में बहुत सारे सेलिब्रेशन सेलिब्रेट किए जाते हैं, ठीक है। फर्स्ट है जैसे ईद। ईद सेलिब्रेट करते हैं, क्या करते हैं उसमें मुस्लिम भाई बहन जो होते हैं गले लगते हैं, नमाज पढ़ते हैं, ठीक है, ईद की शुभकामनाएँ देते हैं। दशहरा, दशहरे में क्या करते हैं कि रावण का दहन करते हैं। राम ने रावण को मारा था ना, तो उस दिन दशहरे का हम दहन करते हैं। होली, ठीक है, जब होलिका का अंत हुआ था तो उसकी खुशी में हम लोग होली मनाते हैं। बहुत सारे कलर से हम लोग खेलते हैं। बैसाखी, बैसाखी पंजाब में मनाया जाता है मोस्टली। वहाँ पे जो फसल्स उगती है ना, तो उसकी उसमें हम बैसाखी त्यौहार मनाते हैं। क्रिसमस, क्रिसमस मनाते हैं हम, जो हमारे सिख भाई बहन हैं अब तो सब मनाते हैं। जैसे जीसस क्राइस्ट, उनका बर्थडे रहता है उस दिन, तो हम उनकी याद में क्रिसमस मनाते हैं। गुरु पर्व, हमारे जो सिख भाई बहन होते हैं वो गुरु पर्व मनाते हैं। उस दिन क्या हुआ था कि जो गुरु नानक देव साहब है ना, उनका उस दिन बर्थडे हुआ था, तो इस उस खुशी में हम गुरु पर्व मनाते हैं। दिवाली, दिवाली जब जो राम जी थे वे रावण को मार करके जब अयोध्या वापस आए थे तो उनकी खुशी में हम दिवाली मनाते हैं। नए नए कपड़े पहनते हैं, लक्ष्मी पूजन करते हैं, रंगोली डालते हैं। रक्षाबंधन, रक्षाबंधन भाई बहनों का प्यार ये दर्शाता है। उस दिन जो बहनें होती हैं अपने भाई को राखी बांधती हैं और भाई फिर उनको गिफ्ट देते हैं, ठीक है। तो ये हमारे धार्मिक त्यौहार हैं। नेक्स्ट, ये आपको एक्सरसाइज फिल करनी है, ठीक है। गुरु नानक देव का बर्थडे कब मनाते हैं हम? गुरु पर्व के रूप में मनाते हैं। Lord Buddha birthday Buddha Jayanti, Lord Mahavir birthday Mahavir Jayanti होती है। कृष्ण बर्थडे को जन्माष्टमी के रूप में मनाते हैं। Festival of lights Diwali, festival of colours Holi, Jesus Christ birthday Christmas, and the day Ravan was killed. Ravan कब की आ, मारा गया था, राम ने रावण को मारा था ना, तो दशहरे वाले दिन हमारे राम प्रभु ने रावण का अंत किया था, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना है चैप्टर। नेक्स्ट है नेशनल सेलिब्रेशंस। अभी हमने क्या पढ़े? रिलीजियस फेस्टिवल्स। अब आते हैं नेशनल सेलिब्रेशन, जो राष्ट्रीय हम लोग त्यौहार मनाते हैं ना, जैसे 26 जनवरी, 15 अगस्त, गांधी जयंती, तो ये क्या होते हैं? हमारे नेशनल सेलिब्रेशन होते हैं, इनको हम सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। हमारे पूरे वर्ल्ड में, पूरे नेशन में हम लोग इसका सेलिब्रेट करते हैं। Our Independence Day is celebrated on, हम कब सेलिब्रेट करते हैं इंडिपेंडेंस डे? 15 अगस्त। रिपब्लिक डे कब सेलिब्रेट करते हैं? 26 जनवरी। गांधी जयंती कब होती है?
सेकेंड अक्टूबर, ठीक है। चिल्ड्रंस डे कब सेलिब्रेट करते हैं? फोर्टीन नवंबर को। टीचर्स डे फिफ्थ सितंबर, ठीक है। तो ये हमारे कुछ नेशनल सेलिब्रेशन होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आती है आपकी असेंबलिंग। असेंबलिंग मतलब क्या होता है कि जो चीज़ें एक दूसरे से बिलोंग करती है ना, जो एक जैसी रहती है ना, उनको एक हम ग्रुप बना लेते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं हम? असेंबलिंग। जैसे कलर्स, ठीक है, हम जैसे रेड, ग्रीन, ब्लू, इनको सब एक कैटेगरी में रखते हैं, तो वो क्या हो जाते हैं, वो हमारे कलर्स हो जाते हैं। उसी जैसे आपकी एक्सरसाइज है, रहीम, रजत, गोपाल, ये सब एक जैसे लग रहे हैं, मतलब ये बॉय हैं, ठीक है। तो इनको हम क्या लिखेंगे? बॉयज़। शर्ट, पैजामा एंड फ्रॉक, ये क्या है? ये सब क्लॉथ्स हैं, कपड़े हैं, तो ये पूरी इनकी एक कैटेगरी हो गई, ठीक है। तो ये क्लॉथ्स हो गए, असेंबलिंग, इनको एक साथ रखना। जैसे ब्रेड, एग, चीज़, ये क्या है? फूड आइटम है आपके। वन, थ्री, एट, ये नंबर्स हैं। संडे, ट्यूसडे, सैटरडे, ये क्या है? डेज हैं। जनवरी, अप्रैल, जुलाई, ये मंथ्स के नेम हैं। हाउस, स्मॉल, स्कूल, ये बिल्डिंग्स होती हैं। टेडी, डॉल, ट्रेन, ये क्या है? टॉयज़ हैं। Brinjal, tomato, peas, vegetables, mango, guava, grapes, fruits, rose, marigold, lotus, flower, elephant, horse, bear, animals, ठीक है। तो इनको एक कैटेगरी में रखते हैं तो वो ग्रुप बन जाता है इनका, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं? असेंबलिंग, ठीक। नेक्स्ट आपका चैप्टर आता है chapter number fourteen, historical places. Historical places मतलब क्या होता है कि जो हमारे ऐतिहासिक जगह होती है, हमारे पूरे भारत देश में कुछ ऐसी ऐतिहासिक जगह हैं जो बहुत ही सुंदर भी लगती हैं और वे बहुत पुरानी हैं। जैसे ये ताजमहल, ये कहाँ है? आप गए हैं? ये आगरा में है और ये बहुत ही सुंदर है। हवा महल, ये कहाँ है? जयपुर में है। इंडिया गेट है, ये दिल्ली में है। गेटवे ऑफ इंडिया, ये मुंबई में है। दिल्ली में रेड फोर्ट भी है, लाल किला जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारी ऐतिहासिक जगह है हमारे पूरे भारत देश में। ये आपको मैच करना है। ताजमहल कहाँ है? आगरा में है। इंडिया गेट दिल्ली में है। गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में है। हवा महल कहाँ है? जयपुर में है। रेड फोर्ट न्यू दिल्ली, ठीक है। दिल्ली न्यू दिल्ली एक ही है, बस थोड़ा सा जगह थोड़ा सा चेंज हो जाती है। जैसे आप भोपाल देखते हैं ना, new Bhopal and old Bhopal, वैसे दिल्ली एंड न्यू दिल्ली है, ठीक। नेक्स्ट आपका आता है हु इज़ किंग, मतलब आपको नेक्स्ट चैप्टर है हु इज़ द किंग, ठीक है। आपको किंग बताने हैं कौन कौन से हैं। जैसे यहाँ आप पढ़ेंगे पहले ये द किंग ऑफ जंगल, जंगल का किंग कौन है? लॉयन, ठीक है। The king of season, season का king spring. The king of flowers rose. The king of mountain Himalaya. The king of fruit mango. The king of festivals Dussehra. The king of cereals wheat, मतलब अनाज, अनाजों का किंग वीट, हर चीज़ वीट से ही बनती है ना। The king of goats गॉड भगवान कौन है किंग, कौन है राजा? The king of gods Lord Indra, the king of vegetables brinjal. ठीक है, तो ये आपको स्पेलिंग याद करनी है। ठीक, तो ये सारे चैप्टर की एक्सरसाइज आप बुक में फिल करेंगे और इसको पढ़ेंगे अच्छे से। ठीक।